नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे आज से शुरू हो रहे इस विशेष कार्यक्रम आरोग्य ब्रह्मांड में। मैं हूं आपके साथ अनीता उपाध्याय। दर्शकों, आप सभी के लिए इस विशेष कार्यक्रम लाने का मकसद हमारा सिर्फ यही है कि आपकी छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी किसी भी प्रकार की किसी भी तरह की बीमारी का आपको आयुर्वेदिक इलाज दिया जा सके और 100% आपको आपकी बीमारी से छुटकारा दिलाया जा सके। तो आपको आपकी बीमारी के लिए आयुर्वेदिक इलाज बताने के लिए हमारे साथ बेहद ही खास मेहमान स्टूडियो में मौजूद हैं। मैं आपको बताना चाहूँगी, हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं Shri Shri 1008 महामंडलेश्वर आयुर्वेदा आचार्य SwamiBrahmandpuri जी महाराज। तो आइए कार्यक्रम की हम शुरुआत करेंगे, लेकिन सबसे पहले स्वामी जी का स्वागत हम करना चाहेंगे। स्वामी जी, कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी धन्यवाद।
तो दर्शकों, हम शुरुआत इस कार्यक्रम की करेंगे। आप सभी को मैं ये भी बताना चाहूंगी शुरुआत करने से पहले कि अगर आपको किसी भी प्रकार की कैसी भी समस्या हो, कैसी भी बीमारी हो, आप इस शो के जरिए हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, संपर्क साध सकते हैं। और इस शो के दौरान लगातार आप देख सकते हैं फोन नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार चल रहे हैं। इन नंबर पर आप कॉल कीजिए, संपर्क साधिए और अपनी किसी भी प्रकार की कैसी भी बीमारी से आप निजात पा सकते हैं। और इसी का आयुर्वेदिक इलाज आज हम जानेंगे स्वामी, स्वामी जी से। और साथ ही आज हम बात करने वाले हैं, हमारा विषय है संधिवात। जी हाँ, संधिवात, जिसे हम अंग्रेजी में आर्थराइटिस भी कहते हैं। और आपको बता दूं कि अक्सर ये जो बीमारी है बुजुर्गों को ज़्यादा होती है। आमतौर पर शरीर में जोड़ों से जुड़ी हुई ये बीमारी है। हमारे रीढ़ की हड्डी की अगर हम बात करें, घुटने की बात करें, पैरों की बात करें, तो इस तरह की बीमारी ये होती है। लेकिन आज के तौर की या आज के आम तौर तरीकों की हम बात करें तो ये बीमारी युवाओं को भी आजकल होने लगी है। क्या कारण है, क्यों होता है, क्या है संधिवात, आज हम ये स्वामी जी से जाने, जाना चाहेंगे। तो सबसे पहले स्वामी जी, मेरा सवाल आपसे है, संधिवात कैसे होता है ये?
जी। देखिए, संधि धनवात अस्तु संधिवात। संधि का अर्थ होता है जोड़ों से, और वातवानी वायु होता है, जिसे हम गैस क्राइस कह सकते हैं।
जी, हम्म।
तो हमारे आयुर्वेद में कई प्रकार का संधिवात है और एलोपैथ में ये तीन प्रकार का होता है।
हम्म। जी।
जैसे साधारण लोग कहते हैं कि भाई आम्रवात, गठियावात और संधिवात, ये तीन तरीके के वात होते हैं जि, जिसकी शुरुआत हमारे डाइजेशन से होती है, खान पान से होती है।
हम्म। जी। हम्म।
जब हम सही समय से खान पान करते हैं और हमारा डाइजेस्ट नहीं होता है तो ये सारी बीमारियां शुरू होती हैं।
जी।
जी।
स्वामी जी, कारण क्या है, कैसे संधिवात जैसी बीमारी हो जाती है किसी को भी? आजकल युवाओं को भी इस तरह की बीमारी हो रही है।
एक्चुअल क्या होता है कि भारतीय संस्कृति में हम लोग प्रकृति से बहुत दूर होते चले जा रहे हैं।
जी।
दूसरी व्यवस्था है कि हम जो चीज़ों को खा रहे हैं उसमें टोटल पेस्टिसाइड है, केमिकल इफेक्टेड चीज़ें, नेचुरल चीज़ तो है ही नहीं, क्योंकि खाना सबको है, उगाना कोई नहीं चाहता है।
जी। हम्म। जी।
अब हम जैसे काफ़ी चीज़ें हैं, जैसे हमारे यहाँ ज़्यादातर बच्चों क्या करेंगे, भाई चीज़ खानी है, पिज़्ज़ा खाना है, लेकिन ये हमारे लिए न्यूट्रिशियस फूड नहीं है, ये हमारे लिए पॉइजन है।
हम्म। जी। हम्म।
और हमारी बॉडी जो एक्सेप्ट करे हम वो चीज़ खा नहीं रहे हैं।
जी।
हमें समय से खाना, समय से सोना और क्या खाना क्या नहीं खाना, ये बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
जैसे सवेरे हमने भोजन किया, दोपहर को भोजन किया, शाम को भोजन किया, इसलिए हम आहार उतना ही लें जो आसानी से डाइजेस्ट हो सके।
जी। जी।
हम निरंतर आहार लेते जा रहे हैं, डाइजेस्ट हो नहीं रहा है, पाचन रस कम बन रहा है, तो उसमें सड़न पैदा होती है।
हम्म। जी।
तो प्रकृति में तीन प्रकार की अग्नि है, जठर अग्नि, मंदाग्नि, दावाग्नि। और चतुर्थ प्रकार की अग्नि जो है उसे हम कहते हैं बड़वाग्नि।
हम्म।
जब हमारी जठराग्नि मंदाग्नि बढ़ जाती है तो मल सूख के हाथों में चिपकता है और उसके कारण से हमें ये सारी बीमारियां लग जाती
बिल्कुल दर्शकों, मैं आपसे कहना चाहूँगी, अगर इसी से संबंधित या फिर इससे अन्य किसी भी प्रकार की कैसी भी बीमारी अगर आपको हो, फिर वो चाहे आज हो या सालों से आपसे जुड़ी हुई हो, 100% आपको इसका इलाज मिलेगा, 100% लाभ फायदा आपको मिलेगा। लेकिन हाँ, करना आपको क्या है, सबसे पहले आपको कॉन्टैक्ट करना है, संपर्क साधना है, उसके बाद अपनी समस्या को, किसी भी प्रकार की कैसी भी बीमारी आपको है उसे यहाँ पर रखना है, उसके बाद स्वामी जी आपको उसका इलाज, आयुर्वेदिक इलाज बताएंगे और उस पर आपको अमल करना है। हम आपको लगातार इस शो के माध्यम से कह रहे हैं, आप कॉल कीजिए, कांटेक्ट कीजिए और स्वामी जी से अपनी किसी भी प्रकार की कैसी भी समस्या को रखिए, उसका इलाज आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से दिया जाएगा। स्वामी जी, हमारे पास ये जो किट रखी है हमने, SANDHIBAD किट, हमारे पास ये किट है और ये किट इसको लेने से, जैसे कि आपने बताया है, अगर घुटनों का दर्द हमें है, हमें जोड़ों में, शरीर में किसी भी प्रकार का जोड़ और उसमें अगर हमें दर्द है और उस दर्द के लिए अगर हम ये SANDHIBAD खाएंगे और इसका पूरा कोर्स करेंगे तो आप इस बात का दावा कर रहे हैं कि 100% उन्हें फायदा होगा, 100% उन्हें अपनी बीमारी से छुटकारा मिल जाएगा।
हैं। जी जी हम्म जी बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन सवाल मेरा आपसे ये है स्वामी जी, दर्शक क्यों इस बात पर विश्वास करें कि 100% इसको लेने से उनको फायदा मिलेगा, फिर वो चाहे 5 साल पुरानी हो, फिर वो चाहे 10 साल पुरानी हो या 20 साल पुरानी हो।
जी कितनी भी पुरानी क्यों ना हो, ठीक है।
जी।
देखिए, विश्वास की जो माँ है ना, उसका नाम अनीता जी आस है।
जी।
जब तक किसी की आस पूरी नहीं होती है ना, कोई किसी पे विश्वास कर ही नहीं सकता है।
हम्म। बिल्कुल।
मैं मेरे दर्शकों से इस चैनल के माध्यम से, प्रोग्राम के माध्यम से ये कहूंगा कि आप जिस विश्वास के साथ मेरी मेडिसिन को लोगे, 110% आपकी आस पूरी होगी।
हम्म। हम्म। जी।
जब आपकी आस पूरी हो तब आप इस प्रोडक्ट पर विश्वास करो।
हम्म। जी।
आप मेरी दवा ले रहे हो, दवा लेने से पहले मेडिकली आप आर्थराइटिस का रिपोर्ट करिए, 12 महीने का कोर्स करिए।
जी। हम्म।
अगर रिपोर्ट में रिजल्ट नहीं है तो 100% पैसे आपके घर।
जी।
लेकिन साथ में मुझे आपका कोऑपरेशन चाहिए।
जी।
अब रही बात किट के अंदर की चीज, तो दो प्रकार की मेडिसिन होती है, एक एक्सटर्नल और एक इंटरनल होती है।
हम्म। जी।
तो कोई भी वर्ल्ड का डॉक्टर आर्थराइटिस में पेन किलर आयलमेंट ट्यूब सी देता है एक्सटर्नल के लिए, तो इसमें एक तेल है ब्रह्मांड दर्दनाशक तेल।
जी।
ब्रह्मांड दर्दनाशक तेल से घुटने में मालिश करना है, नमक गर्म करके आजवान के साथ सिकाई करना है।
हम्म।
इसके साथ में पाचक चूर्ण है। पाचक चूर्ण में हर्रा, बहेरा, आंवला, ये चीजें हर आदमी सेवन करता है।
जी।
ध्यान देना आप मेरी बात को। रोटी आपने अपनी मम्मी के हाथ की भी खाई है और बुआ के हाथ की भी खाई है, गेहूं ही है पर स्वाद अलग है।
हम्म। जी। स्वाद अलग है।
ऐसे ही आयुर्बला यशो वर्चा प्रजा पासुनी वसुनी चा ब्रह्म प्रज्ञा मनोदेही तुम देही वनस्पति।
हम्म। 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 जी।
निर्भर करता है कि उसका शुद्धिकरण कितना अच्छा है और उसको बनाए किस तरीके से है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
110% मैं विश्व को चैलेंज कर रहा हूं आज चैनल के माध्यम से, फार्मेसियों को नहीं, विश्व को चैलेंज करता हूं।
हम्म।
अगर डब्ल्यू एच ओ में दम है, वो कहता है कि इस औषधि में दम नहीं है, तीनों प्रकार के आर्थराइटिस के पेशेंट मेरे यहाँ भेजे, दवा मैं दूंगा, रिकॉर्ड वो रखे, अगर ठीक हो जाए तो बस यही कहना कल्याण वस्तु, बाकी हमारी दवा में दमदारी है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल दर्शकों, बहुत बड़ी बात स्वामी जी आपने हम सभी दर्शकों ले दर्शकों के लिए कह दी है और आप विश्वास कीजिए, विश्वास के बाद ही आप इस किट को लीजिए। और जैसे कि स्वामी जी ने बता दिया है, दवा लेने के पहले और दवा लेने के बाद आप हमें रिपोर्ट ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ आपको कितना फ़ायदा पहुंच रहा है, क्या फ़ायदा पहुंच रहा है, कोर्स पूरा कीजिए। अगर आपको फ़ायदा नहीं भी पहुंचा पहुंचता है तो मनी बैक गारंटी है, इस बात का दावा भी कर रहे हैं स्वामी जी।
जी बिल्कुल, दावा 110%।
हम्म।
इसलिए बता दूं आपको कि जिस तरीके से एक माँ अपने बच्चे से कहते बेटा वहां जा रहे बोझ उठा लाना नहीं तो देख लियो, माँ बेटा बोलता हाँ माँ ले आऊंगा, क्योंकि उसको कॉन्फिडेंस है अपनी भुजाओं पे।
जी। जी। बिल्कुल।
ऐसे मुझे मुझसे जा रहा है, मेरी शुद्ध किए हुए प्रोजेक्ट और मेरी विद्वता पे ज्ञान है। मैं एक लाख बार बोल रहा हूँ hundred percent money back guarantee, लेकिन प्रॉमिस है मुझे एक रुपया रिटर्न ही नहीं करना है, क्योंकि मेरी दवा उनको रिजल्ट देने वाली है।
जी। चलिए स्वामी जी, दर्शक भी हमारे साथ जुड़ गए हैं फोन लाइन पर, उनसे बात करते हैं।
जी जी जी
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना और कहाँ से बोल रहे हैं आप?
हेलो।
जी नाम बता दीजिए और कहाँ से बोल रहे हैं?
हाँ मैं राजेश बोल रहा हूँ इलाहाबाद से।
जी ठीक है राजेश जी, आ, सवाल अपना कीजिए, किस प्रकार की समस्या है आपको?
बोलिए राजेश जी।
हाँ मैं इलाहाबाद से मैं बोल रहा हूँ। स्वामी जी ये जो है पेट में गैस बनता है बहुत, हर दस मिनट के बाद जो है मैं पुलिस में ही नौकरी करता हूँ
हाँ जी। अच्छा
जी।
और हर दस मिनट के बाद जो है वायु होता है।
अच्छा राजेश जी, ऐसा है कि सबसे पहली बात तो आपका समय से भोजन और शयन नहीं है, और ये जो चीज ये सेल्फ क्रिएटेड होती है।
हाँ जी हाँ जी। जी।
अगर आप जरूरत से ज़्यादा से हमारे ब्रेन के 150 बीटा सेल्स और सीक्वेंसेज हैं वन साइड वर्क करते हैं, तो ये एक सिचुएशन होगी। आप थोड़ा वातवर्धक चीज़ों को अवॉइड करिए, जैसे अरहर की दाल, चने की दाल, फूल गोभी, वैगन, है ना, और थोड़ा पेशेंसफुल लाइफ जिए और हमारे यहाँ से आप दवा मंगवा लीजिए, 110% आपको इससे मुक्ति मिलेगी।
हाँ जी हाँ।
ये हाइपर एसिडिटी है, ठीक है जी, सेल्फ क्रिएटेड है, थोड़ा टेंशन फ्री रहेंगे तो आधी बीमारी ऐसे ही खत्म हो जाएगी।
जी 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 जी। ठीक ठीक स्वामी जी, ठीक है ना।
जी, कल्याण वस्तु।
बिल्कुल, तो राजेश जी ध्यान दीजिएगा आप, और शो के बाद भी आप कॉल कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, डिटेल्स आप ले सकते हैं, दवा आप मंगवा सकते हैं। ध्यान रखिएगा जो बताया जा रहा है इस कार्यक्रम के माध्यम से उसे आप जरूर फॉलो कीजिएगा। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं स्वामी जी।
जी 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 बिल्कुल
जी जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
मेरा नाम सुरेंद्र है, मैं हरियाणा से बोल रहा हूँ।
जी।
जी
हाँ जी,
जी बताइए क्या समस्या है आपकी?
मेरे को शुगर है छह साल से।
अच्छा जी
हाँ जी
हाँ जी, मैं इसका इलाज पूछना चाहता हूँ, ये बिल्कुल ठीक हो सकती है या रहेगी जिंदगी भरी?
जी जी। सुरेंद्र जी, आप ये बता सकते हैं मुझे कि आपका जो शुगर टाइप वन है या टाइप टू है?
मेरे को टाइप टू है सर।
ओके, पीपी कितना है और फास्टिंग कितना है?
हाँ जी, मेरा पीपी मैंने फास्टिंग मेरा जो खाने के बाद मैंने नपवाया था, मेरा ये हुआ था जी दो सौ चौसठ कल का।
जी। ओके, अभी आप कौन सी दवा ले रहे हैं?
कल जी। मैं जी ये देसी दवा ले रहा हूँ, जैसे एक तो बसंत कुसुमाकर, ठीक है जी, एक बसंत कुसुमाकर और ये एक देसी फाकी है, और कभी कभी मैं इसका ये मधु मधुमेहारी दाना ले लेता हूँ मैं।
जी। हाँ जी। ओके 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 सुरेंद्र जी, मैं आपको बता दूं, ये जो दवाई आपको दी गई है टेम्परेरी रिलीवर है और वर्ल्ड में जितने भी डॉक्टर्स आज प्रॉमिस कर रहे हैं वो किसी ना किसी तरीके से टेबलेट फॉर्म में या इंजेक्शन में इंसुलिन देते हैं।
हाँ जी।
और जब हमारा पेनक्रियाज डिस्टर्ब होता है तो शुगर होता है और ये सबसे ज़्यादा हमारी यौन शक्ति को क्षीण करता है, ठीक है जी। तो आप एक काम करिएगा, हमारे यहाँ से दवा मंगवा लीजिए या हमारा जो एड्रेस चल रहा है इस पर 20 तारीख के बाद आकर के पर्सनली मिल लीजिएगा। 12 महीने तक की मेरी दवा है, आपको भविष्य में कभी किसी दवा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और नहीं होगा तो आपका 110% मनी बैक गारंटी देंगे। लेकिन प्लीज़ मेरा ये निवेदन है कि आप मुझे कोऑपरेट करेंगे। एक तो टेंशन फ्री रहिए, दूसरा यह है कि समय से खाना, समय से सोना, ठीक है। और बाकी चीज़ें मैं अभी समय का अभाव है, जब आप पर्सनल मिलेंगे तो आधे से ज़्यादा जितने आपको दवा लेकर के निदान मिल रहा है उतना मैं खाली आपको प्रैक्टिकली कुछ पॉइंट पुश करके आपका उतना पॉइंट शुगर कम कर दूंगा।
बिल्कुल बिल्कुल। और स्वामी जी अक्सर कहा जाता है कि एक डॉक्टर और एक वकील से हमें कुछ छुपाना नहीं चाहिए, किसी भी तरह का तरह की आपको अगर समस्या हो या आप सार्वजनिक तौर पर उस प्रॉब्लम को, समस्या को आप नहीं रख पा रहे हैं तो आप शो के बाद ज़रूर कॉल कीजिए।
बिल्कुल नहीं छुपाना चाहिए। और पर्सनल मिलिए।
बिल्कुल, और पर्सनल आप मिलिए, अपनी पूरी डिटेल्स दीजिए।
और मैं गुड़गांव में ही मेरा सेंटर है, कोई दिक्कत भी नहीं इनके लिए।
जी बिल्कुल, हमारा पता भी लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर चल रहा है, आप इस एड्रेस पर आइए ज़रूर, अपनी कोई भी समस्या आपकी है पूरी डिटेल्स, पूरी रिपोर्ट आप सामने रखिए, उसका इलाज 100% आपको फ़ायदा पहुंचेगा।
बीस तारीख को।
इस बात का दावा स्वामी जी अपनी आयुर्वेदिक मेडिसिन्स के लिए कर रहे हैं, तो आप ज़रूर कॉल कीजिए शो के बाद अगर आप करना चाहें। और हाँ, विश्वास रखिए, विश्वास पर भी पूरी दुनिया कायम है और अगर आप विश्वास रखेंगे तो ज़रूर आपको लाभ मिलेगा, ज़रूर आपको फ़ायदा पहुंचेगा।
जी बिल्कुल।
अगले कॉलर की तरफ बढ़ेंगे स्वामी जी।
जी जी जी।
जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
हाँ जी मैं जितेंद्र प्रसाद बोल रहा हूँ।
जी।
जितेंद्र जी कहाँ से बोल रहे हैं आप?
जी हम सऊदी अरबिया से बोल रहे हैं।
जी बोलिए।
जी बताइए, प्रॉब्लम क्या है आपकी?
प्रॉब्लम क्या है कि मेरे चेहरे पे पूरा काला काला धब्बा आ जाता है।
जी।
जी पूरा वाइट वाइट काला काला धब्बा है पूरे चेहरे पे।
हम्म।
ओके जितेंद्र जी आप काम क्या करते हैं? हेलो।
काम जी मैं इधर सेफ्टी ऑफिसर में काम करता हूँ।
ओके ये रक्त विकार है, आप जहां तक है ना नमक को अवॉइड करिए, salt is poison, skin disease problems है ना, वातवर्धक चीजों को अवॉइड करिए और थोड़ा सा आपको आहार विहार के लिए, जैसे सऊदी में रहते हैं तो आपको ये डस्ट एलर्जी टाइप की चीज है, है ना, तो इसके लिए आपको हमारे यहाँ से दवा मंगवाना ही पड़ेगा। कुछ चीजें ऐसी हैं जैसे क्लाइमेट के बारे में अनीता जी आपको एक चीज ध्यान से बता दें कि आयुर्वेद में तुलसी अमृत होती है, लेकिन वही तुलसी आप दिल्ली में खाइए और वही तुलसी महाराष्ट्र में खाइए, दोनों के अनुभव और दोनों के रिजल्ट में डिफरेंट हो जाएगा, क्योंकि ये चीजें क्लाइमेट पे और प्रकृति पे निर्भर होती हैं।
जी। जी। बिल्कुल डिपेंड करता है।
तो जितेंद्र जी आप एड्रेस नोट करवाइए और एक आपको दवाइयां भिजवाता हूं मैं। तब तक आप एक काम करिएगा, सरसों का तेल गरम करिए, उसमें 10 लहसुन डाल करके बॉयल करिए, उसको स्क्रीन पे लगाया करिए, आपको तुरंत ही नियंत्रण मिल जाएगा।
चलिए अगले कॉलर की तरफ चलेंगे स्वामी जी।
जी।
जी नमस्कार, नाम बता दीजिए अपना। क्या आवाज मिल पा रही है मेरी आपको?
हाँ जी।
जी नाम बताइए और कहाँ से बोल रहे हैं आप?
हाँ, मैं नवीन पटेल बोल रहा हूँ अहमदाबाद से।
जी बताइए नवीन जी।
अच्छा, हार्ट ब्लॉकेज के लिए है कोई?
નવીનભાઈ, નવીનભાઈ બોલો, તમે એવી રીતે એના ગભરવાનું નથી. તમે કહો હાર્ટમાં હું ચેક, હાર્ટમાં એનએચ થ્રી એનએચ ફોર કોણ સી નસો ચોકઅપ છે ને કેટલા પર્સન્ટ ચોકઅપ છે તમે કહો, બધી થઈ જશે, એમાં કઈ ટેન્શન નથી.
हार्ट
नवीन भाई
जी।
आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपका N H four, N H three, N H one कितना परसेंट चोकअप है आप बताइए, निदान हो जाएगा।
नहीं, वो तो कितना ब्लॉकेज हो तो हमें अजीब अभी पता नहीं चला है, लेकिन ब्लॉकेज है।
110% बिना किसी सर्जरी के, बिना बाईपास के, बिना ईसीजी के मैं आपको 110% उसका निदान दूंगा। ओके?
जी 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 ओके thank.
आप शो के बाद मेरे यहाँ से फोन करके अपनी मेडिसिन मंगवा लीजिएगा।
कहाँ तक दवा लेनी पड़ती है?
जी अभी ये यही कोई 8 से 7 महीना।
चलिए नवीन जी, तो आप शो के बाद कॉल कीजिएगा, दवा मंगाइए और शो के दौरान जो नंबर चल रहे हैं लगातार स्क्रीन पर और साथ ही साथ जो एड्रेस चल रहा है लगातार उस एड्रेस पर आप कांटेक्ट कीजिए, दवाई मंगवाइए। और हाँ, जैसे कि स्वामी जी लगातार इस कार्यक्रम के माध्यम से बोल रहे हैं कि दवा लेने से पहले आप रिपोर्ट कीजिए, कोर्स पूरा कीजिए, 100% आपको फायदा, आपको लाभ इन आयुर्वेदिक मेडिसिन से होगा। आगे बढ़ेंगे और अगले कॉलर के से बात करेंगे स्वामी जी।
जी जी।
जी नमस्कार, नाम बता दीजिए अपना और कहाँ से बोल रहे हैं आप?
क्या आवाज़ मिल पा रही है मेरी आपको? चलिए, लगता है संपर्क हमारा टूट गया है। तो स्वामी जी, अब मैं आपसे ये जानना चाहूंगी, जैसे कि हम संधिवात पर आज बात कर रहे हैं, इसके लक्षण क्या होते हैं, किस तरह से इसके सिम्टम्स होते हैं, हम क्या से जान सकते हैं?
जी। संधि संधि संधिवात का पहला लक्षण जैसे जॉइंट्स हैं, जितने जॉइंट्स हैं उन पे पहले पेन आना लगेगा, आपको गैस ज़्यादा बढ़ेगा, खाने के बाद पेट फूल जाएगा, जॉइंट्स में प्रिकिंग पेन होगा।
हम्म।
मैं आपको बताऊं, जैसे दर्द है ना, कोई बीमारी नहीं है, लेकिन बीमारियों का आईना है।
हम्म। हम्म।
भाई प्रिकिंग पेन है, टीयर बेटिंग पेन है, हंगर पेन है, कौन सा पेन हो रहा है, तो इस तरीके से लक्षण आने लगते हैं।
जी।
जॉइंट्स में जैसे कहते हैं कि एक बहुत बड़ा आदमी झुक करके यल बन जाता है, इसके लिए उसको जैसे ही थोड़ा सा भी नजर आए उसको तुरंत दवा लेना चाहिए।
बिल्कुल।
कुछ नहीं तो घरेलू नुस्खे का प्रयोग ही क्यों ना करें, पर उसको अवॉइड ना करें, क्योंकि आजकल आधुनिक युग में है ना, जरा सा सुंदरता के उसमें कहीं ना कहीं भोग का योग बन जाता है और पता नहीं लगता कितना भयानक रोग लग जाता है।
हम्म। जी। बिल्कुल।
इसलिए संधि बात मतलब जोड़ों से रिलेटेड है। अब मैं आपको एक चीज और बताऊंगा, कई बार आपके यहाँ मैं पहली बार शो चला रहा हूँ तो काफी जो हमारे दर्शक या हमारे रोगी वो भ्रमित हो जाते हैं।
हम्म।
जैसे मान लीजिए एक फीमेल है तो उनको इतने कि घुटने में दर्द है, कमर में दर्द है, इसका मतलब कि संधिवात है, बट ऐसा नहीं है। अगर किसी फीमेल को लिकोरिया है, बोन टाइफाइड है, हाइपर डिप्रेशन है, हार्मोन्स है, तो भी ये सारी प्रक्रियाएं होती हैं।
हम्म। जी।
अगर आपको मेडिकली आर्थराइटिस है तो मेरी दवा 110% आपको रिजल्ट देगी।
जी।
लेकिन अगर आपको और दूसरी बीमारियां हैं तो उसके लिए हमारी फार्मेसी से एक्स्ट्रा कॉम्बिनेशन मेडिसिन लेना पड़ेगा, साथ में उनको सहयोग देना पड़ेगा कि भाई हमें क्या खाना है, नहीं खाना है, समय से दवा खाना चाहिए, ये चीजें होती हैं इसमें।
हम्म। चलिए स्वामी जी, कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं एक और।
जी।
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना।
हाँ नमस्कार, जयचंद्र बोल रहे हैं हम दिल्ली से।
जी
जी बताइए।
हम मैडम स्वामी से ये पूछना चाह रहे हैं, हमें कानों की प्रॉब्लम है।
जी।
हाँ, हमको कानों की प्रॉब्लम है, पिछले चौदह पंद्रह साल से एक कान कम सुनाई देता है, दूसरा कान बहता है, उसमें पर्दे में छेद बताया है डॉक्टर ने, और कानों में आवाज चलती रहती है और गैस की प्रॉब्लम है।
हम्म।
आप चिंता मत करिए जयचंद जी, आप मुझसे पर्सनली मिलिए, क्योंकि यहाँ समय का अभाव मैं इतना ज़्यादा जानकारी नहीं दे सकता हूँ। बाकी इतने जानिएगा कि वात, पित्त और कफ और विकार, ये चार चीज़ों पे डिपेंड होती हैं। आप हमारे एड्रेस पर आइएगा, 20 तारीख के बाद मैं बैठ करके आपको पूरा समझाऊंगा और 110% आपको निदान करूंगा। कोई ऑपरेशन, कोई रिपोर्ट, कुछ भी कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बाकी जैसे मैं बोलूंगा उस तरीके से आप मेरी दवाओं को लेना, आहार विहार और शयन पे नियंत्रण रखना, ठीक है जी।
जी बिल्कुल, तो ध्यान दीजिएगा स्वामी जी की बातों पर। स्वामी जी, सवाल मैं आपसे करना चाहूँगी और मे बी दर्शकों के जहन में भी ये सवाल चल रहा होगा।
जी करिए। जी।
सवाल ये कि अ, जैसे कि आप हमें आयुर्वेदिक मेडिसिन्स बता रहे हैं, ऐसे हज़ारों कंपनियाँ हैं जो आयुर्वेदिक मेडिसिन्स दे रही हैं हर तरह के इलाज के लिए, लाइलाज भी वो करवा रही हैं आयुर्वेदिक मेडिसिन्स।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी हाँ जी।
तो अ, मेरा सवाल आपसे ये है, जो हमारे व्यूअर्स इस कार्यक्रम को, इस शो को देख रहे हैं, वो कैसे इस बात पर विश्वास करें कि उन, उनकी मेडिसिन्स या उनकी आयुर्वेदिक मेडिसिन्स ज़्यादा इफेक्टिव आपकी मेडिसिन्स होंगी उनके इलाज की, उनकी बीमारी के लिए?
जी। देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने कि कई बार आदमी ने किसी ने दवा खाया है तो किसी ने पैसा लगाया, किसी ने रिजल्ट नहीं पाया, किसी ने हर जगह धोखा खाया।
बिल्कुल।
तो मैं उनके साथ हूँ इस विषय में।
हम्म।
हो क्या रहा है आज के टाइम, हमारी भारतीय संस्कृति की जो पद्धति है वो शास्त्रोक्त पद्धति है। आजकल कैप्सूल बनाना, ये बनाना, अट्रैक्शन करना लोगों को, तो उसकी जो शुद्ध सात्विक शक्ति वो क्षीण हो जाती है।
हम्म।
ऐसे दर्शकों का ये विषय नहीं है, पर थोड़ा सा ध्यान देना, मेरी तरफ मैं समझाना चाहूंगा।
जी।
<coughs> मान लीजिए कि हम एक ब्राह्मी पाउडर को ले रहे हैं, ब्राह्मी पाउडर को हमने पल्वराइजर में डाला, फिर मिक्सिंग किया, फिर मिक्सिंग किया, फिर नीचे डाला तो बर्निंग हुआ।
हम्म।
बर्निंग होने से मेरी उसकी एनर्जी लॉस हो गई। हमारी पैकिंग जितनी कि हम उसको बढ़ा नहीं सकते हैं और उससे उसकी क्षीण हो गई।
जी।
इसीलिए उसको शास्त्रोक्त पद्धति से ही अगर हम बनाना जानते हैं। एक हर्रा है, हर्रा आप घर में गर्म करके गर्म पानी से लें और उसको गोमूत्र से शुद्ध करके लें, दोनों में बड़ा डिफरेंट है।
हम्म। जी।
तो मुझे मुझसे ज्यादा शास्त्रोक्त पद्धति से शुद्ध किए हुए मेरे प्रोजेक्ट पर, क्योंकि मैं हंड्रेड परसेंट शुद्धता से बनाता हूँ, कोई मिक्सिंग नहीं। जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल विषय से हट करके बोलूंगा, जैसे हमारी हल्दी का भी काम है, हमारा हमारा फूड प्रोडक्ट भी है।
हम्म। जी।
नॉर्मली आपको बताऊंगा कि मेरे घर में हल्दी, मैं रियल बोलता हूँ, मैं नागा बाबा हूँ, मेरे यहाँ एक सौ अस्सी रुपये में हल्दी कंप्लीट खेत में से लाके तैयार होके बन रही है, लेकिन लोग चालीस रुपए में दो सौ ग्राम बेच रहे हैं।
जी।
तो करते क्या है कि तीन क्विंटल हल्दी में सौ किलो बेसन मिला दिया, यानी दो सौ रुपया उसको बेच रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो हमारी शुद्धता है, इसलिए हमें अपने से ज्यादा शुद्धता पे गारंटी है, क्योंकि आयुर्वेद ही आयु को बढ़ा सकता है।
जी।
अगर मैं उसमें मिक्सिंग करता हूं, क्योंकि हमारी दवा कड़वी होती है, हमारी दवा रिजल्ट देती है, लेकिन मैं भक्तों को अट्रैक्ट करने के लिए उसमें मिश्री डालकर मीठा कर दूंगा तो उसकी तीव्रता कम हो जाएगी और रिजल्ट नहीं मिलेगा।
नहीं मिलेगा।
हम पूर्ण रूप से शुद्धता से कार्य करते हैं, इसलिए हमें चैलेंज देने की आदत बन गई है।
हम्म। बिल्कुल, तो बहुत दावे के साथ स्वामी जी कह रहे हैं कि 120% लाभ दर्शकों को मिलेगा और भरोसा है खुद द्वारा निर्मित की गई तमाम मेडिसिन, आयुर्वेदिक मेडिसिन की हम बात कर रहे हैं, उन पर आप विश्वास कीजिए।
दूंगा दूंगा जी
आप ज़रूर एक बार अपनी किसी भी प्रकार की कैसी समस्या आपको हो उसके लिए आप कांटेक्ट कीजिए। शो के बाद डिटेल्स आप अपनी दीजिए और जो भी दवाई आप अपनी बीमारी के लिए मंगवाना चाहते हैं उसके लिए आप ऑर्डर कर सकते हैं। अगले कॉलर की तरफ चलेंगे स्वामी जी।
जी बिल्कुल, चलिए
जी नमस्कार, नाम बता दीजिए अपना,
मैं दिनेश भाई बोल रहा हूँ,
कहाँ से बोल रहे हैं आप?
भावनगर से बोल रहा हूँ, गुजरात से।
जी
बोलिए।
राम राम स्वामी जी।
हाँ बोलो बोलो साहब।
दिनेश भाई बोल रहा हूँ मैं।
जी ठीक है, सवाल रखिए।
हाँ जी हाँ जी, बोलिए, सवाल कीजिए।
सर मुझे मेरे किडनी की तकलीफ़ है।
अच्छा,
वो जो मेरा क्रिएटन है ना वो एट पॉइंट आता है।
ओके,
हम्म।
तो आपका क्रिएटिन,
और मैं हफ़्ते में तीन बार डायलिसिस करा रहा हूँ।
हाँ जी,
तो उसके लिए मुझे दवाई की जानना था आपके बारे में।
देखिए आपका ई एस आर कितना है, हेमोग्लोबिन लेवल कितना है, क्रिएटिन कितना है, सारी रिपोर्ट देखनी पड़ेगी। और अगर आप हफ्ते में तीन दिन डायग्नोसिस करते हैं तो तीन दिन बाद डायग्नोसिस करते हैं, उसका कोई रिजल्ट नहीं, लास्ट में किडनी ट्रांसपेरेंट करने की बात करेंगे, उसके बाद सिपला हो जाता है। तो आप एक काम करिए, मुझसे बाईफेस आकर के मिलिए, बिना किसी उसके आपकी डायग्नोसिस बंद हो जाएगी। और एक चीज़ आप, मैं यहाँ से बैठ के डब्ल्यू एच ओ के और सारे लोगों को बता दूं कि आयुर्वेद में कभी किडनी फेल ही नहीं होती है। आयुर्वेद ये कहता है कि कभी किडनी फेल होती ही नहीं है, सिर्फ उसकी प्रक्रियाओं को जनरेट करना होता है।
हम्म।
और ये भाई जी के माध्यम से और भी जितने भी लोग सुन रहे हैं, अगर मेरे पास आते हैं तो किडनी चेंज करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। अगर वो हफ्ता डेली डेली कर रहा होगा ना डायग्नोसिस, रोज नहीं डेली कर रहा होगा, तो भी उसको बिना किडनी ट्रांसप्लांट के छह महीने के अंदर उसको रेडी करके मेरा चैलेंज है।
हम्म। जी चलिए बिल्कुल, तो इस बात का आप ध्यान दीजिएगा और दावा भी लगातार स्वामी जी कर रहे हैं इस कार्यक्रम के माध्यम से, क्योंकि मकसद ये है कि आपकी छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी बीमारी का आयुर्वेदिक इलाज आपको बता सकें और 100% आपको उसका लाभ, उसका फ़ायदा पहुंचेगा। तो आपको किस प्रकार से ये मेडिसिन मंगवानी है, आयुर्वेदिक मेडिसिन मंगवानी है, इसकी डिटेल आप शो के बाद कॉल कर कर ले सकते हैं। अगले कॉलर की तरफ चलेंगे स्वामी जी।
जी बिल्कुल, चलिए।
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना।
हेलो।
जी नाम बताइए।
जी जयदीप।
जी
जयदीप जयदीप।
कहाँ से बोल रहे हैं आप?
सोनीपत से।
जी बोलिए।
ठीक है,
हेलो।
हाँ जी बोलिए। चलिए।
चलिए, लगता है संपर्क हमारा टूट गया है।
जी जी
अ, स्वामी जी, अ, जो जिस संधिवात की हम बात कर रहे हैं, अक्सर आमतौर पर हम ये देखते हैं कि ये बुजुर्गों बुजुर्गों में ये इस, इस तरह की बीमारी ज़्यादा होती है, लेकिन क्या जिस तरीके से अ, लोगों के मन में ये चीज़ है कि मोटापा अगर हो गया, इंजरी किसी तरह की हो गई या एज हमारी बढ़ रही है तो इस तरह की बीमारी हमें होती है, या फिर अ, हम जो देख रहे हैं, हम जो कह रहे हैं, जैसे कि आपने बताया खान पान अगर हमारा ठीक नहीं है या हम सही से अपना रूटीन को नहीं चला रहे हैं, उस वजह से ये चीज़ें होती हैं।
जी। हम्म। देखिए, मैं आज आपको एक बात बता दूं कि आज के समय में एज का कुछ भी मायने ही नहीं रह गया है।
हम्म।
जैसे पहले फोर्टी फाइव या थर्टी फाइव के बाद आदमी को शुगर, हार्ट अटैक या ब्रेन हेमरेज की चीजें आती थी, लेकिन आज दस साल के बच्चे में भी डायबिटीज टाइप टू, टाइप वन पाया जाने लगा है।
हम्म। हम्म।
और आप मेरी बात को अन्यथा मत लीजिएगा, अगर यही स्थिति बनी रही तो कुछ समय के बाद माताओं के स्तन के दूध में भी पॉइजन मिलेगा, क्योंकि हम नेचुरल कुछ खा ही नहीं रहे।
बिल्कुल।
हमारे बच्चे को आज छोटा बच्चा है मान लीजिए, और छोटा बच्चा सो रहा है, हम उसको क्या करते हैं, एप्टोन देते हैं।
हम्म।
एप्टोन में क्या है, नशे की चीज है, तो बड़ा होकर के वो ड्रिंकर ही बनेगा।
जी। बिल्कुल।
ऐसे हम जो चीज खा रहे हैं, हमें शुद्ध सात्विक हरी सब्जियां सारी चीजों को खाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और इस बीमारी की शुरुआत अगर आपको किसी ने नहीं बताया तो, तो माँ के पेट में जब बच्चा रहता है ना, तब से शुरू हो जाती है।
जी। जी।
इसी को हम अनुवांशिक बीमारियां कह सकते हैं।
हम्म।
मान लीजिए पति और पत्नी दोनों फ्रस्ट्रेशन में है प्रेग्नेंट के टाइम पे, माँ चार चार दिन उपवास कर रही, कुछ खा नहीं रही और खा रही तो तीखा चटपटा खा रही, तो बच्चा पैदा हुआ तभी से आर्थराइटिस हो जाएगा।
जी। बिल्कुल। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपनी दिनचर्या में, अपने रूटीन में, क्या आपको करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि अक्सर स्वामी जी अपनी भागदौड़ भरी ज़िंदगी में हम ये भूल जाते हैं, हम अपना ख्याल रखना भूल जाते हैं, लेकिन बहुत ज़रूरी है। आयुर्वेदिक जहाँ ये भी बताता है कि आपको आ, कसरत भी करनी चाहिए, आपको एक्सरसाइज भी करनी चाहिए, बिल्कुल।
फिजिकल वर्क कुछ रह ही नहीं गया, सिर्फ खाना और सोना रह गया।
बिल्कुल बिल्कुल। तो दर्शकों, एक बार फिर से मैं आप सभी को कहना चाहूँगी, क्योंकि आज से आ, हम इस नए कार्यक्रम को केवल आप ही के लिए लेकर आए हैं दर्शकों, इसी मकसद के साथ ताकि आपकी किसी भी प्रकार की कैसी भी बीमारी हो उससे इस कार्यक्रम के माध्यम से स्वामी जी आपको निजात दिला सके अपनी आयुर्वेदिक मेडिसिन के थ्रू। शो के बाद भी दर्शकों आप कॉल कर सकते हैं, जिन कॉलर्स का हम कॉल इस शो में नहीं ले पाए हों वो निराश ना हो, वो शो के बाद हमें कॉल कीजिए और आप किसी भी प्रकार की डिटेल्स आप शो के बाद ले सकते हैं। तो स्वामी जी, जो भी ज्ञान आज आपने हम सबको दिया है और हमें इस विषय के बारे में बहुत सी चीज़ें बताई हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैं आपका करना चाहूँगी।
जी जी धन्यवाद। सदा ऐसे ही कल्याण में कार्य करते रहेंगे।
और इसी के साथ दर्शकों, आप सभी से हम लेना चाहेंगे विदा, हमें आप दीजिए इजाज़त, फिर होंगे हाजिर, तब तक के लिए नमस्कार।
जी नमस्कार।
आरोग्य ब्रह्मांड हमारा नंबर है eight zero one zero eight one one eight one one. Bank account number है zero two six one two zero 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 eight four eight one. Kotak Mahindra. IFSC code है K K B K zero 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 two six one, JMD Regent Square. हमारा पता है सतगुरु जनसेवा केंद्र, Satguru farm house, opposite Maruti gate number एक, दिल्ली रोड, गुड़गांव। पिन है one two two zero zero one.